बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
मेष राशि, धन लाभ के उत्तम योग आपके लिए बने हुए हैं। पैसे की प्राप्ति होगी और संपत्ति से जुड़ा हुआ अगर कोई काम है तो वो काम बन जाएगा। करियर की तमाम समस्याएं आपकी हल होंगी। किसी निर्धन को अगर आप धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा। शुभ रंग होगा लाल और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 80%, यानी बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है। वृषभ राशि, आपके स्वास्थ्य में सुधार होता दिख रहा है और इस समय आपके रुके हुए काम भी पूरे होंगे। किसी मित्र की सलाह लेकर के अगर आप चलें तो इस समय आपको लाभ होगा। भगवान शिव को एक लोटा जल अर्पित करिएगा, आपका दिन और भी ज्यादा शुभ होगा। शुभ रंग होगा सफेद और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 75%, यानी उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है। मिथुन राशि, स्वास्थ्य का अपने बहुत ध्यान रखिए, धन के लेन देन में सावधानी रखिए और परिवार में किसी तरह का विवाद न हो, शांति बनाए रखिए। अगर आप चाहते हैं कि आपके दिन की मुश्किलें थोड़ी कम हों तो किसी निर्धन को सफेद मिठाई का दान कीजिए। शुभ रंग होगा आपका हरा और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 60%, यानी मेहनत ज्यादा होगी, भाग्य थोड़ा कम रहेगा। कर्क राशि, अगर कहीं पर धन रुका हुआ है, फंसा हुआ है, कोशिश करके देखिए धन आपको प्राप्त होगा। आपके स्वास्थ्य में भी सुधार होता दिख रहा है और करियर के मामले में अगर कुछ अच्छा एक्सपेक्ट कर रहे हैं तो करियर में सफलता इस समय मिलेगी। किसी निर्धन को अगर आप धन का दान करें तो आपका दिन और भी ज्यादा शुभ होगा। शुभ रंग होगा सफेद और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 70%, यानी मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है। सिंह राशि, स्वास्थ्य में आपके सुधार होगा इस समय काम के नए और बेहतर अवसर मिलेंगे। धन की स्थिति आपकी अच्छी बनी रहेगी। एक लोटा जल अगर भगवान शिव को समर्पित करें तो आपका दिन बेहतर होगा। शुभ रंग होगा लाल और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 65%, यानी जितनी मेहनत करेंगे उतना ही आपको फायदा होगा। कन्या राशि, आपके स्वास्थ्य में सुधार होता दिख रहा है। मानसिक चिंताएं आपकी समाप्त होंगी। इस समय धन लाभ के अच्छे योग भी बन रहे हैं। अगर आप किसी निर्धन को धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा। शुभ रंग होगा हरा और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 75%, यानी उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है। तुला राशि, स्वास्थ्य का थोड़ा सा ध्यान अभी रखिए, बहुत मुश्किल तो नहीं है लेकिन थोड़ा ध्यान बनाए रखें। पैसे के लेन देन में, धन के लेन देन में थोड़ी सावधानी रखें और महत्वपूर्ण काम मत टालिएगा, वरना करियर में मुश्किलें हो सकती हैं। किसी निर्धन व्यक्ति को अगर आप सफेद मिठाई का दान कर दें तो आपके दिन की मुश्किलें कम होंगी, दिन आपका बेहतर होगा। शुभ रंग होगा क्रीम और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 60%, यानी मेहनत ज्यादा होगी, भाग्य थोड़ा कम रहेगा। वृश्चिक राशि, करियर की तमाम समस्याएं आपकी दूर होंगी। धन की स्थिति में आपके सुधार होता दिख रहा है। इस समय किसी छोटी आनंददायक यात्रा पर जा सकते हैं। एक लोटा जल अगर आप भगवान शिव को समर्पित कर दें तो आपका दिन और भी ज्यादा शुभ होगा। शुभ रंग होगा नारंगी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 70%, यानी मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है। धनु राशि, धन लाभ के अच्छे योग बने हुए हैं। करियर में इस समय कोई बड़ी सफलता आपको मिल सकती है और अगर आप कोशिश करके देखें तो इस समय आपके रुके हुए काम पूरे हो सकते हैं। किसी निर्धन को अगर थोड़े से धन का दान आप कर दें तो आपका दिन और भी ज्यादा अच्छा होगा। शुभ रंग होगा पीला और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 80%, यानी बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है। मकर राशि, मानसिक चिंताएं, तनाव आपका बहुत हद तक समाप्त होगा। आपके शत्रु और आपके विरोधी परास्त होंगे।
महत्वपूर्ण काम इस समय आपका बन जाएगा। दिन आपका बहुत अच्छा है। एक लोटा जल अगर भगवान शिव को आप अर्पित कर दें तो आपका दिन और भी ज्यादा शुभ होगा। शुभ रंग होगा आसमानी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 90%, यानी सबसे ज्यादा भाग्य आपके साथ बना हुआ है। कुंभ राशि, स्वास्थ्य पर अपने ध्यान बनाए रखिए। करियर में कुछ परिवर्तन इस समय जरूर होगा और अगर आप विद्यार्थी हैं, शिक्षार्थी हैं तो शिक्षा प्रतियोगिता पर भी ध्यान दीजिए। किसी निर्धन को अगर आप सफेद मिठाई का दान करें तो आपका दिन थोड़ा बेहतर होगा, दिन की मुश्किलें कम होंगी। शुभ रंग होगा नीला और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 60%, यानी मेहनत ज्यादा होगी, भाग्य थोड़ा कम रहेगा। मीन राशि, रुका हुआ धन आपको प्राप्त होगा। करियर में इस समय नए अवसर आपको मिल सकते हैं। इमोशनल प्रॉब्लम में, भावनात्मक समस्या में आपके सुधार होगा। किसी निर्धन को अगर आप धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी ज्यादा शुभ होगा, अवसर और भी अच्छे मिलेंगे। शुभ रंग होगा पीला और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 70%, यानी मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है।